हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे सभी को। मैं हूं वंदना तिवारी, स्वागत है आप सभी का मेरी चैनल bandana ke viyanjan में। आज हमने आलू मटर और नॉर्मल जो आटा आता है गेहूं का, उसी से बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता बनाकर तैयार किया है। आप देख सकते हो, देखने में भी बहुत ही स्वादिष्ट लग रहा है, खाने में भी उतना ही स्वादिष्ट था। बहुत ही आसानी से बनकर तैयार होता है। अगर एक बार आपने पूरी वीडियो देख ली तो हर कोई बना करके तैयार कर लेगा। इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक बड़ी कटोरी आटा, इसमें डाला है नमक। अब इसमें मोइन के लिए डाला है चार, तीन से चार चम्मच तेल। आप इसमें घी, तेल, बटर कुछ भी डाल सकते हो। इसे आटे में कर देना है मिक्स। अब इसके लिए मैंने लिया है यहाँ पे गुनगुना पानी, थोड़ा गर्म पानी ही लिया है, क्योंकि सर्दियों में जो हम मोइन लगाते हैं, अगर हम नॉर्मल पानी से इसको आटा लगाएंगे तो वो जम जाएगा, तो आटा हमारा सही से नहीं लगेगा, इसलिए मैंने गर्म पानी का ही यूज किया है। इसका हम आटा लगाकर तैयार कर लेंगे। जैसे हम रोटियों के लिए आटा लगाते हैं उसी तरीके से इसका हम आटा लगाएंगे। ये देखिए आटा लग के हमारा तैयार है। इसे हम सेट होने के लिए छोड़ देंगे। यहाँ पे लिए मैंने चार से पाँच बड़े साइज के आलू, इन्हें मैंने जैसे सब्जियों में काटते हैं सब्जी के लिए उसी तरीके से काट के और इसी बर्तन में मैंने उबाल लिए थे। इसी के साथ में मटर डाल दी थी आधा कटोरी। आप चाहो तो साबुत आलू को भी उबाल सकते हो कुकर में और उसके साथ ही मटर को भी उबाल सकते हो। अब इसके लिए मैंने यहाँ पे प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्ची, धनिया काट करके रखा है। कढ़ाई को रखा है गैस पे, इसमें डाला है तेल। तेल गर्म होने के बाद में जीरा डालेंगे। इसके बाद में हमने इसमें लहसुन, हरी मिर्ची, अदरक को डाल दिया है और थोड़ा सा इसे चला दिया है, जिससे इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाए, पक जाए। ये लहसुन का जो हमारा स्वाद है, कच्चे का स्वाद नहीं आएगा। अब इसमें हमने डाल दी है प्याज। प्याज को आप बारीक भी काट सकते हो, लंबाई में भी काट सकते हो। अब इसे भी हम चलाएंगे। इसका कलर चेंज होने के बाद में इसमें हम मसाले को ऐड करेंगे। इसमें धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सी हल्दी डाल दी है। अब इसमें हम उबले हुए आलू मटर को भी डाल देंगे और इसे अच्छी तरह मसाले में कर देंगे मिक्स। बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता बनकर तैयार होता है। यकीन मानिए एक बार आप, आप अगर पूरी वीडियो देख लोगे तो ज़रूर बना करके देखोगे। और इसमें ऊपर से डाल दी है कसूरी मेथी। नमक भी स्वादानुसार डालना है। अब इसको हम कर देंगे मैशर से अच्छी तरह मिक्स। आप चाहो तो इसे कद्दूकस करके भी आलूओं को ले सकते हो, लेकिन जो काट करके जो स्वाद आता है वो कद्दूकस करने करके नहीं आएगा। और इसे अच्छी तरह कर दिया है मिक्स। जैसे हम डोसा के लिए आलू बनाते हैं उसी तरीके से इसे बना करके तैयार करना है। बिल्कुल अच्छी तरह मैश कर देना है, इसमें गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए। अब ऊपर से डाल दिया है कटा हुआ हरा धनिया।
बहुत ही कम समय में बनकर तैयार होने वाला है। अगर आपके पास सूखी सर्दियों का मौसम है तो मार्केट में फ्रेश फ्रेश सब्जियाँ तो इस टाइम पे मिलती हैं। हर घर में सूखी सब्ज़ी तो बनती ही रहती है। अगर आटा लगा हुआ रखा है, सूखी सब्ज़ी भी रखी है तो उससे भी आप इसे बना करके तैयार कर सकते हो। बिल्कुल पाँच मिनट में ही बना करके भी खा सकते हो। अब इसके लिए लिया है मैंने यहाँ पे आधा कटोरी आटा, इसमें डाला है थोड़ा सा नमक। अब इसका हम पतला सा घोल बनाएंगे, ज़्यादा पतला भी नहीं करना है, ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है। ये थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी डालेंगे। अगर गलती से आपका बैटर पतला हो भी जाता है तो ये आटे का है तो आप इसे क्या करोगे, छोड़ दोगे दस पंद्रह मिनट के लिए, तो इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो ऊपर आ जाएगा, तो बाद में उसे आप निकाल सकते हो। मेरा भी थोड़ा सा पतला हो गया था तो मैंने इसे ही छोड़ दिया था, तो ऊपर से थोड़ा इसका दो सात दो से चार चम्मच पानी निकाल दिया था। इसमें गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए, पानी थोड़ा थोड़ा करके ही डालना, तो पतला बिल्कुल नहीं होगा, ज़्यादा पतला भी नहीं करना है, ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है, बीच का ही रखना है हमें। ये देखिए घोल बनकर तैयार है। इसमें का जो गुठलियाँ हैं वो हमने उंगली से हाथों से अच्छी तरह फोड़ दी हैं। अब इसको हमने रख दिया है, तब तक हमने लिया है अपना आटा। आटा हमारा तैयार है। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक लोई ली है, जैसे नॉर्मल साइज़ की रोटियाँ हम बनाते हैं उसी तरीके से थोड़ी सी बड़ी ली है। और चकले पर रखकर इस पर थोड़ा सा आटे की डस्ट लगा करके इसे रोटी जैसे ही हमें बेलना है, बेलना है, मोटी बिल्कुल नहीं करना है, जैसी रोटी होती है उसी साइज़ में हमें पतली ही करना है। साइज़ इसका हम बड़ा भी कर सकते हो, मैंने आप लोगों को दिखाने के लिए चकले पे बनाई थी, वैसे हम स्लिप पे भी बना सकते हो। जितनी बड़ी बनेगी उतनी ही जल्दी नाश्ता बनकर तैयार होगा। और यहाँ पे मैंने बड़ी सी रोटी बनाकर तैयार कर ली है। अब इस पर लगाई है मैंने शेजवान चटनी। आप चाहो तो इस पर टोमेटो केचप भी लगा सकते हो, ग्रीन वाली चटनी भी लगा सकते हो। जो नॉर्मल हम हरे धनिया, लहसुन, प्याज की चटनी बनाते हैं वो भी लगा सकते हो। अब इसके ऊपर आलू की, जो आलू की सब्ज़ी बनाकर रखी थी वो हमें पतली सी लेयर में फैलाना है, ज़्यादा मोटी नहीं करना है, हल्की सी हमें पतली ही रखना है। अब इस रोटी को हम ऊपर से बेलन की तरह ये हमने गोलाई में कर लिया है, इसको फोल्ड कर लिया है हमने ऊपर से या नीचे से किसी कहीं से भी पकड़ के। और चकला थोड़ा छोटा पड़ गया है, आप इसे स्लिप पर अच्छी तरह थोड़ा सा हमें दबा कर ही इसे फोल्ड करना है। इसमें अंदर गैस बिल्कुल नहीं रहनी चाहिए, वरना नाश्ता हमारे बनाते समय फूलेगा। अब इसे हम चाकू से या हम धागे की मदद से इसे हम काट लेंगे। चाकू से भी बहुत ही आसानी से कट जाएगा। इसी तरीके से हमें इसके पीस कर लेना है। अब इसे हम एक एक पीस उठा करके अपनी हथेली पर रख करके दबा देंगे। देखिए बहुत ही आसान सा है, सिंपल सी तरीके से हम इसे दबाते जाना है, ज़्यादा मेहनत कुछ नहीं करना है, बस इसको उठाएंगे और दबाते जाएंगे।
बस इसी तरीके से हमें अपना सारा नाश्ता बनाकर तैयार कर लेना है, जितना भी आपको बनाना है। लेकिन मानिए, अगर एक बार आपने बनाकर देख लिया तो गारंटी है, हफ्ते में दो से तीन बार आप ज़रूर बना करके खाओगे, बहुत ही स्वादिष्ट बनने वाला है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपने कभी इस तरीके से बनाकर खाया है। अब हम क्या करेंगे, इस नाश्ते को लेकर जो हमारा आटे का घोल है उसमें डालेंगे और कढ़ाई में हम तेल रखेंगे गर्म करने के लिए। गर्म तेल में ही इसे हम डालते जाना है। अपने घोल में हमें इसे डिप करके और इसे कढ़ाई में हमें डालते जाना है। इसी तरीके से हमें इसका कलर चेंज होने तक सेकना है। बहुत ही कुरकुरा स्वादिष्ट नाश्ता बनकर तैयार होता है। अगर आपके पास सूखी सब्जी बनी हुई रखी है, पहले से ही आटा लगा हुआ रखा है, तो फटाफट से चाय के साथ इसे बना करके खा सकते हो। पहले बना करके देखिए, खा कर देखिए, अगर स्वादिष्ट लगे तो ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। और ये देखिए, इसका कलर चेंज होने तक हमें इसे सेकना है। जब हम डालेंगे इसमें तब गैस की फ्लेम को हमें लो रखना है। उसके बाद हम इसे हाई फ्लेम पर भी सेक सकते हैं। ये तैयार है हमारा कुरकुरा स्वादिष्ट नाश्ता। आप मसाले इसमें तेज़ या कम या ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हो। मैंने कम मसाले का ही बनाया था बच्चों के लिए। आप चाहो तो इस घोल में चिली फ्लेक्स, धनिया या थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हो, गरम मसाला भी इसी घोल में डाल सकते हो, इससे और भी चटपटा बनकर तैयार होगा। ये देखिए, लग रहा है ना बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता। तो चलिए फटाफट से बना करके देखिएगा, बताइएगा मुझे कैसा बना आपका। तो चैनल को सब्सक्राइब करते जाइएगा, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा आपने बना करके देखा या नहीं। तो thank you video देखने के लिए।